मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। मंजिल मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता, पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे YouTube चैनल arun academy में। आज का हमारा टॉपिक है शुक्राणु की संरचना। शुक्राणु की संरचना टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण है और इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखना है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का अपना टॉपिक शुक्राणु की संरचना। शुक्राणु होता क्या है, सबसे पहले हमें इसके बारे में पता होना चाहिए। अरे शुक्राणु क्या होता है? शुक्राणु जो होता है उसका निर्माण मेल में होता है, फीमेल में होता है, पहले हमें ये बताइए। तो जो शुक्राणु होता है इसका निर्माण जो है मेल में होता है। किस में होता है? मेल में होता है, अर्थात पुरुष में होता है। किस में होता है? पुरुष में होता है। ठीक है, अब यहीं से क्वेश्चन बनते हैं कि शुक्राणु का निर्माण कहाँ होता है। क्वेश्चन क्या बनता है कि शुक्राणु का निर्माण कहाँ होता है। तो सीधा सा आंसर हमारा हो जाएगा कि जो शुक्राणु होते हैं उनका निर्माण जो है टेस्टिस में होता है। कहाँ होता है? टेस्टिस में होता है, अर्थात हिंदी में जिसे हम कहते हैं वृषण कहते हैं। अगर पूछ लिया जाए कि ये वृषण कहाँ होते हैं या ये होते क्या हैं, तो ये दो पैरों के मध्य में एक थैलीनुमा संरचना पाई जाती है। किसमें? मनुष्यों में पाई जाती है। ठीक है, उसी को हम क्या कहते हैं? वृषण कहते हैं। अब देखिए यहाँ से भी क्वेश्चन बन जाता है कि वृषण थैलेनुमा संरचना में पाए जाते हैं या ये लटके क्यों रहते हैं, ये पूछा जाता है। क्यों? क्योंकि हमारे शरीर का जो तापमान होता है वो अधिक होता है। अगर ये हमारे शरीर के अंदर पाए जाएंगे तो वहां पर ये शुक्राणु का निर्माण नहीं कर पाएंगे। इसलिए अब चूंकि टेस्ट जो शुक्राणु होता है इसके निर्माण के लिए जो है हमारे शरीर से कम तापमान चाहिए, इसीलिए जो होते हैं ये दो पैरों के मध्य थैलीनुमा संरचना में लटके हुए पाए जाते हैं। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं कि शुक्राणु क्या होता है और इसकी संरचना क्या होती है। तो शुक्राणु क्या होते हैं कि मनुष्यों में शुक्राणु का निर्माण वृषण में होता है। कहाँ होता है? शुक्राणु का निर्माण वृषण में होता है। चार मिली वीर्य में लगभग नब्बे मिलियन शुक्राणु होते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए कि चार मिली वीर्य में लगभग शुक्राणु की संख्या कितनी हो सकती है, तो वहां पर हमारा आंसर हो जाएगा नब्बे मिलियन शुक्राणु। ठीक है, अब जो शुक्राणु होता है इसके निम्नलिखित तीन भाग होते हैं। कितने भाग होते हैं? तीन भाग होते हैं। कौन कौन से होते हैं? तो सबसे पहला भाग होता है हमारा हेड। जो सबसे पहला भाग होता है वो क्या होता है? हेड होता है। हेड माने शीर्ष, अर्थात यह शुक्राणु का सबसे ऊपरी भाग होता है और कैसा होता है? लगभग गोलाकार का होता है। ठीक है, तो इसमें क्या लिखना है हमको कि यह लगभग गोलाकार संरचना होती है जिसके ऊपर एक टोपीनुमा संरचना पाई जाती है जिसे एक्रोसोम कहते हैं। चलिए अब हम बात कर लेते हैं, फिगर में देख लेते हैं। यहाँ पर आपके सामने शुक्राणु बना हुआ है। ये जो सबसे ऊपरी भाग होता है इसे ही हम क्या कहते हैं? हेड कहते हैं। और इसमें देखिए ऊपर की तरफ ये लगभग कैसी संरचना है? लगभग गोल आकार की संरचना है। ठीक है, यह अंडाकार संरचना है। और इसके शीर्ष पर देखिए एक ऐसे ये देखिए टोपीनुमा संरचना पाई गई है। टोपीनुमा जो संरचना होती है इसी को हम कहते हैं, क्या कहते हैं? एक्रोसोम कहते हैं। क्या कहते हैं? एक्रोसोम कहते हैं। और जो एक्रोसोम होता है इसी से हाइलुरोनिडेज एंजाइम का स्रावण होता है। ठीक है, तो इतना देख लेंगे। एक चीज और देखेंगे कि जो शुक्राणु होता है, ये जो शुक्राणु का हेड पार्ट होता है इसी के अंदर एक गोल संरचना पाई जाती है जिसे केंद्रक कहते हैं। क्या कहते हैं? जिसे केंद्रक कहते हैं। ठीक है, तो चलिए अब हम देखते हैं हमको लिखना क्या है। तो हेड में क्या लिखेंगे कि यह लगभग गोलाकार संरचना होती है। ठीक है, इसके ऊपर एक टोपीनुमा संरचना पाई जाती है जिसे एक्रोसोम कहते हैं। एक्रोसोम से हाइलुरोनिडेज हार्मोन का स्रावण होता है। इस भाग में अंदर एक गोल संरचना पाई जाती है जिसे केंद्रक केंद्रक कहते हैं। ठीक है, जिसे क्या कहते हैं? जिसे केंद्रक कहते हैं। क्या कहते हैं? केंद्रक कहते हैं। ठीक है, अब हम सेकेंड पार्ट पर आते हैं। सेकेंड पार्ट क्या होता है? सेकेंड पार्ट जो होता है ये कहलाता है मिडिल पीस, अर्थात मध्य भाग। मध्य भाग क्या होता है इसके बारे में हम देखते हैं। तो मध्य भाग क्या होता है कि यह जो होता है शीर्ष के नीचे पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? शीर्ष के नीचे पाया जाता है। कहाँ होता है? शीर्ष के नीचे भाग होता है। अर्थात मिडिल भाग जो होता है वो कौन सा होता है? ये वाला भाग होता है। ये जो भाग होता है टोटली ये क्या कहलाता है? ये जो भाग होता है ये मिडिल भाग होता है। इसे नेक भी कहते हैं। क्या कहते हैं? इसे नेक भी कहते हैं। तो हम ये भी लिख सकते हैं कि यह हेड के नीचे, यह हेड के नीचे पाया जाने वाला भाग होता है। ठीक है, हेड के नीचे पाया जाने वाला भाग होता है जिसके मध्य माइटोकॉन्ड्रिया सीट उपस्थित होते हैं। और इसमें पाया क्या जाता है? इसमें माइटोकॉन्ड्रिया उपस्थित होते हैं जो कि शुक्राणु के चलने के लिए ऊर्जा प्रदान करते हैं। अब देखिए भाई, शुक्राणु चलते कैसे? हाँ, शुक्राणु को चलने के लिए भाई देखिए जो शुक्राणु होते हैं वो बनते किसमें हैं? पुरुषों में बनते हैं। और जब कह लीजिए फर्टिलाइजेशन होता है, निषेचन होता है, तो ये मनुष्यों के द्वारा किसमें पहुंचा दिए जाते हैं, स्त्रियों में पहुंचा दिए जाते हैं, स्त्रियों की वजाइना में पहुंचा दिए जाते हैं। फिर ये कहाँ पहुंच जाते हैं, ये जो है शुक्राणु जो होते हैं वो अंडाणु के साथ मिल जाते हैं और वहां पर क्या करते हैं, अंडाणु का निर्माण करते हैं और फिर इसके बाद में भ्रूण बनाते हैं और भ्रूण से नए बेबी अर्थात बच्चे का निर्माण हो जाता है। ठीक है, तो अब हम सेकंड पार्ट देखते हैं कि मिडिल पीस में क्या लिखेंगे कि यह सिर्फ, यह शीर्ष के, यहाँ पर सिर्फ लिख गया, सिर्फ नहीं होगा, यहाँ पर लिखेंगे यह शीर्ष के नीचे, कहाँ, यह शीर्ष के नीचे पाया जाने वाला शुक्राणु का दूसरा भाग होता है, जिसके मध्य में माइटोकॉन्ड्रिया सीट उपस्थित होते हैं, जो कि शुक्राणु को चलने के लिए ऊर्जा प्रदान करते हैं। अगर पूछा जाए कि माइटोकॉन्ड्रिया कहाँ पाया जाता है, शुक्राणु में माइटोकॉन्ड्रिया कहाँ पर उपस्थित होते हैं, किस भाग में उपस्थित होते हैं, तो हमारा आंसर हो जाएगा मिडिल पीस अर्थात मध्य भाग में। ठीक है, कहाँ पर, ये देखिए, ये आपके सामने कुछ टेढ़ी टेढ़ी संरचनाएं दिखाई दे रही होगी, ये देखिए, तो ये जो संरचनाएं होती हैं इन्हीं को क्या कहते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया सीट कहते हैं। ठीक है, और ये किस लिए पाए जाते हैं, इसी के कारण जो है जब शुक्राणु को ऊर्जा मिलती है तो ये चलने में सहायता प्रदान करती है। ठीक है, अब हम आगे देखते हैं नेक्स्ट तीसरा भाग। तीसरा भाग क्या होता है, तीसरा भाग जो होता है वो टेल कहलाता है। क्या कहलाता है, तीसरा भाग जो होता है वो टेल कहलाता है अर्थात पुच्छ कहलाता है। पुच्छ क्या होता है, देखिए जैसे पक्षी होते हैं, पक्षियों में भी पूंछ पाई जाती है। क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि पक्षियों में पूंछ जो होती है वो किसका कार्य करती है या पक्षियों में पाई जाने वाली पूंछ का कार्य क्या होता है। तो पक्षी की जो पूंछ होती है वो जब पक्षी उड़ते हैं हवा में तो दिशा परिवर्तन में सहायक होती है। क्या होती है, दिशा परिवर्तन में सहायक होती है। ठीक ऐसे ही शुक्राणु में भी पूंछ पाई जाती है, टेल पाई जाती है और इसका भी वही कार्य होता है कि ये दिशा देना। ठीक है, क्या करता है, ये दिशा कर देता है। ठीक है, देखिए लिखते क्या है, यह शुक्राणु का सबसे अंतिम भाग होता है। भाई पहली चीज क्या हो जाएगा कि यह शुक्राणु का सबसे अंतिम भाग होता है। या आप लिखना चाहें तो ये भी लिख सकते हैं कि ये जो है मिडिल भाग के नीचे पाया जाता है, ये भी आप लिख सकते हैं। ठीक है, और ये अब पूंछ है तो पूंछ क्या होती है, सबसे पतली होती है। क्या होती है, सबसे पतली होती है। तो पहला पॉइंट हम लिखेंगे, क्या लिखेंगे कि यह शुक्राणु का सबसे अंतिम भाग होता है, यह शुक्राणु का सबसे अंतिम भाग होता है। दूसरा पॉइंट क्या लिखेंगे कि यह जो होता है यह सबसे पतला भाग होता है। क्या होता है, यह सबसे पतला भाग होता है। ठीक है, और इसी भाग में जो होता है आनुवंशिक पदार्थ पाया जाता है। ठीक है, क्या पाया जाता है, आनुवंशिक पदार्थ पाया जाता है, जिसकी सहायता से शुक्राणु तैरकर मादा जनन कोशिका तक पहुंचता है। और ये जो पुच्छ होती है इसी की सहायता से जो है शुक्राणु तैरकर कहाँ पहुंच जाता है, मादा जनन अंग या मादा जनन कोशिका में पहुंच जाता है। तो ये रहा हमारा आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share, comments and subscribe to our YouTube channel Arun Academy. Thanks for watching me.